क्लास फेप्थ मैं अरश प्रसाद आज आपनों को एन्वार्मेंटल स्टुडीज का चैप्टर थ्री रूट्स एंड लिव्स कराने जा रहा हूँ चलिए देखियो पहले स्की में पॉइंट्स देखिले फिर चैप्टर की तु ये पहला बला प्लांट आज ची य अर सरौंटिंग सैच एंट जाफ लिव्स ऑन थे लड़ यव्स, लिव्स, चैप्टर लिव्स, अपॉड़ीज ग्ट्राइप्टर, प्र लिव्स, अपुड़ीज ग्सेच अपॉड़ूज़ूर ऐर बॉड लिव्स, बॉड़ीज़ तो देखते हैं इस में इस लेज के बारे में जो बता है उसका गया है यहां पर अरेज्मेट दिखाया हुआ है तो पहला यह जिंगल लेफ आर्टनेट अधिया और यह जो गई एक left ते दूसरे right side है ऐसे यहां प्र यह सिंगर लिफ दो रैट चल लई है यह दो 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 जोड़े में रहे ही है यहाँ पर देखिए पिछ एक दूसे के नगें यहाँ पर आपको चाटंगास पत्ते पनार इंटकर हो गया हैं एक गिद्र हो गया है है कि मतलब साथ यह सारे के सारल फॉर्म लिन रहे हैं चोड़ा रूर्स को इन देख ऊपर वाले में सक jurisdiction कर ले Gör रहा है। यह जो रूट्स दिखाई दे रहे हैं यह इनमें टेप रूट्स कहते हैं इसको सीधे सीधे रहते हैं यह टेप रूट्स यह टेप रूट्स और यह बहुत मजबूत रहते हैं जड़े टूटते रहे हैं और यह फाइबृस रोट्स हैं किसमें जेका फाइबृस की फाइब तक उर्मिलते इससे बुल्जे से लिखायों ये बुली बिट्टी को चक्र देए इसलिए odpow भूत मचबूती से बरते हैं यह गहराई तक पकड़ते हैं यह उपर तक ही रहते हैं लेकिन बहुत मजबूत पकड़के रखते हैं तो इसको फाइवरस रूट्स कहते हैं चलिए थोड़ा सा विंस के बारे में देख लिए विंस अरंजमेंट्स इन लिव्स मतलब लिव्स के अंदर जो दिखाई दे रही इती हैं नसे जिसको बोलते हैं वह है तो पहला क्या है पेलल इस अर्जमेंट्स ऑफानल वेनेशन नहिए नेट-विंस मैं कि इप उसमें देखो यह सारे Geneva सांथ बनादे रहीं है एक साइस के चाल सा पुं ले रहे अंदर है जो न हुआ पत्ली-पॉत जाल था यह मुनूरी उसलिद के सर्क पिडिज्वाइस वाल ले ने बढ़ते हैं question answer की दरफ, what different can you observe in the two different kind of roots shown above? तो answer है या, in deep roots, the roots fibers are less dense, while in fibrous roots, the roots fibers are more dense. तो यहां पर दिखाया हुआ है, देखो आपको, यह tap roots है, इसमें कम dense हो रखा ही है, roots जो हैं, fibrous, और इसमें fibrous root में, यह fibrous root बहुँ जादे dense हैं, चलिए, look at the picture, write which category the roots of uprooted plants belong to, यह answer दे रहा हुँ है, name the plant है, tap root है, और fibrous roots है, किसमें कौन सा root पहला है, redis, redis में tap root मिलता है, jute, jute में fibrous root मिलता है, turn name, turn it में tap roots मिलता है, cotton, cotton में fibrous root बिलता है, carrot, carrot में tap roots होते हैं, तो इस तरह से हम को पहचान सकते हैं, चलिए आगे देखते हैं, चलो देखते हैं, यहां पर मैं देना चालो कर दो हूँ है, यहां पर name of the plant है, parallel winds arrangement है, और यहां पर net winds arrangement है, तो चलो देखते हैं, सबसे पहले number ले रहा हूँ mango का, mango में net winds होता है, इसके बाद number two, लिली है, लिली में parallel roots होता है, इसके बाद jute है, जूट में parallel आते हैं, cotton में parallel होता है, यहां पर दिखाया हुआ, यहां पर दिखाया हुआ, यहां पर net wind arrangement, reticulate relation दिया हुआ है, तो इस तरह से आप लोगों को देख सकते हैं, पहले भी मने बता दिया था इसका, चलिए थोड़ा आगे बढ़ आते हैं तो, यह है, till now you have observed the roots and the leaves and have filled table of questions two and three on the basis of what you have done, till now fill in the table, चलिए देखते हैं, इसको फ़र देते हैं, यहां नेम है, यहां wind arrangement है और यहां type of roots है, तो चलो देखते हैं, इसमें पहला root दिखार का, यह reticulate है, यहां tape है, और यह fiberis है, चलिए बच्चों देखते हैं, सबसे पहला number आता है, paddy याणिज, यह पैलल होते हैं, इसमें winds और roots जो टायव फाइबरस होता है, नमबर two पे आता है, इसमें, पीट में winds जो टायव पैलल होते हैं, और type of roots में, फाइबरस आता है, नमबर three पे है, turnip, turnip में जो है, net, फाइबरस होता है, और root जो होता है, नमबर four है, bean, bean में होता है, net winds होते हैं, और tape roots होता है, मेज, मेज में पैलल्स winds होते हैं, और फाइबरस root होता है, question है, study the table given above and answer the following question, first है, what winds arrangement do the leaves of plant with tape roots have, to answer है, net winds arrangement, second है, what winds arrangement do the leaves of plants with vibrous root have, so answer this is here, parallel winds arrangement, can you see some kind of relationship between the roots of plants and winds arrangement of leaves, write in your own words, so answer is here, yes, in the leaves of plant with tape roots, we have net winds arrangement and in the leaves of plants with vibrous roots, we have parallel winds arrangement, which part of the plant is under the soil, so answer है, the roots part of the plant is under the soil, next question है, in which part of the plants are the winds found, so answer है, winds are found in leaves part of plant, with the help of a diagram, explain the different kind of roots, so answer है, there are two types of roots, first है, first है tap roots, second है fibrous roots, तो यहां पर यह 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 tap root का diagram बनाया हुआ है, पहले जैसे बना के दिखाया है तो वह ही है, और यह fibrous root का diagram है, diagram है, diagram आपको ऐसे बनाने है, तो चलिए बना लेंगे आप diagram इसको, अपनी पापी में बना लेना, चल यह next लेते हैं, नेम दə different venetion यही विन arrangement found in leaf, so answer है, there are two types of winds arrangements found in leaf, so they are first है parallel winds arrangements, or second है net wind arrangement, question है, What is the difference in the wind arrangement of a people leaf and a grass leaf? So answer here, the wind arrangement in grass leaf is parallel wind arrangement, while in people leaf is net wind arrangement. In which order are the leaves arranged on the branches of a plant? Draw, first, China, banglegram, second, mustard, third, rose, and fourth, a piece. So answer here, first, China, banglegrams, paired leaves, opposite order. यहां दिखाये गया है, China, banglegram है यह, इसके बाद mustard का दिखाया हुआ है, और यह rose का है, और इधर piece का दिखाया हुआ है. तो mustard की बाद कर लें, यह bunched leaves है, circular order में होता है. तो rose की बाद करते है, single leaf जो है, यह secluded order है, यह number four bees है, इसमें paired leaves है, यानि opposite order होता है, इसके अदर. Name the kind of roots and weeds arrangement in leaves found in the following plants. पहला है tomato, second है, weed, third है, bean, और number four है, marine gold. So answer है यहाँ पे, name of the plant ले रहे हैं, type of the roots ले रहे हैं, और bean arrangement in leaves ले रहे हैं. तो सबसे पहला number आता है tomato, tomato में type roots होती है, और net winds arrangement है, number two पे आता है wheat, wheat में fibrous root होते हैं, लेकि parallel winds arrangement होता है, number third आता है bean का, bean में type roots होता है, net arrangement होता है, इसमें net winds का arrangement होता है. मारी गोर्ड, मारी गोर्ड में fibrous root होते हैं, और parallel winds arrangement होता है, leaves के अंदर, चलिए, last में आते हैं, यह आज का last question है, what is the relationship between venison, यह विन सर्जमेंट, in leaves and the kind of roots, तो answer is here, the winds arrangement of tap roots plants is net winds arrangement, while the fibrous root plants is parallel winds arrangement, यह दे लेसन सिक होता है, इसको अच्छे से याद कर लेंगे, और यह lesson हमारा यही समापत हो रहा है, बच्चों, नीचे लांदन का यह बटन दिखाए ज़रा है, इसको जरूर दबा के सब्स्क्राइब करें, और वीडियो अच्छा लगा होता कड्चों को लाइक करें, और जादे जादे बच्चों को सेर करें, जिससे जादे बच्चों को फायदा हो सके, और इस बेल ऐकनो कर भी दावा लें, जिससे कि मैणने लगा टूरो को अरतना आपको मिल सके, मेरे चैनल को देखने के लिए ही बहुत बहुत आप लापका TH तैंक्स किसी के साथ मैं आर्श पुसाथ आज का वीडियो यहीं समात करता हूँ मिलता हूँ नए वीडियो में नए टापिक के साथ तैंक्यू है वनाइस टेइ